भारतवर्षीय दिगंबर जैन धर्म संरक्षणी महासभा के द्वारा आज वर्चुअल माध्यम से सामूहिक क्षमावाणी पर्व में आप सबसे जुड़कर बहुत प्रसन्नता हो रही है। मैं उपस्थित सभी धर्म गुरुओं का, संतों का, जिनका मार्गदर्शन आज हमें मिला, उनको भी मैं शत शत नमन करता हूँ। जैन समाज का राष्ट्र निर्माण और राष्ट्र सेवा में व्यापक योगदान है। समाज में सामूहिक उत्थान और जनहित के कार्यों में हमेशा अग्रणी रहा है। व्यवसाय के क्षेत्र में भी आपका योगदान, आपकी उपलब्धियां सर्वविदित रही है। सबकी सेवा का मूल भाव आपके मन क्रम वचन में रहता है, जो इस कोविड महामारी के समय मैंने देखा है कि किस तरीके से आपने समाज के वंचित लोगों की, गरीब लोगों की सेवा की है। भगवान महावीर ने मानवता के लिए धर्म, सत्य, अहिंसा, ब्रह्मचर्य और क्षमा पर सबसे अधिक जोर दिया है। क्षमा का पर्व क्षमा, अहिंसा और मैत्री का प्रतीक है। क्षमा में अपनत्व है, संवेदना है, क्षमा ही अहिंसा है। क्षमा में नम्रता है, विनम्रता है। क्षमा मानवीय जीवन की आधारशिला है। आज का दिन क्षमावाणी के रूप में समाज के लिए नहीं, हम सब के लिए आत्मशुद्धि का दिन है। महात्मा गांधी जी हमेशा कहा करते थे, क्षमा करना तो सक्षम व्यक्ति की विशेषता है, उसका आभूषण है। क्षमावाणी पर्व को विस्तृत परिप्रेक्ष्य में देखने की जरूरत है। आधुनिक जीवन शैली में हमारे सामाजिक सरोकार कम होते जा रहे हैं। हम अपने में सिमट कर रह गए हैं और प्रकृति से दूर होते जा रहे हैं। यही कारण है आज कई मानसिक और शारीरिक विकारों से समाज ग्रस्त होता जा रहा है। इसकी मुक्ति के लिए आज भी भगवान महावीर की शिक्षा आज की आवश्यकता है, उसके अनुसरण की आज की हमें आवश्यकता प्रतीत होती है। आज संपूर्ण विश्व कोरोना महामारी के संकट से जूझ रहा है। इस संकट काल में भी भगवान महावीर के दिए गए वचन, उनके बताए गए मार्ग के कारण हमने संपूर्ण समाज में संयम और त्याग की विचारधारा के साथ काम किया। और यही कारण है इस विकट परिस्थिति में भी समाज ने जिस तरीके से सामूहिक प्रयासों से सबने मिलकर इस चुनौतियों का मुकाबला कर रहे हैं, मैं इसके लिए भी सभी लोगों को साधुवाद देता हूँ। क्षमा व्यक्ति और समाज में अहंकार की भावना को समाप्त करने का एक साधन है। अगर हमें सामाजिक सद्भावना को बढ़ाना है तो अपने जीवन में क्षमा को आत्मसात करने की आवश्यकता है। क्षमा व्यक्ति को सौहार्दपूर्ण जीवन जीने की शिक्षा भी देता है। आज समय की मांग है कि संपूर्ण मानवता को जैन समाज की विशेषता को अंगीकार करना चाहिए। जैन धर्म और जैन दर्शन हमेशा आत्मशुद्धि पर बल देता है। जैन दर्शन केवल जैन समाज के लिए नहीं, संपूर्ण समाज के लिए आज भी जैन दर्शन प्रासंगिक है और जीवन की आवश्यकता है। और इसीलिए जैन दर्शन में क्षमा करने वाला और जिसने क्षमा किया वह भी और जो क्षमा करता है वह भी, दोनों आज की प्रासंगिकता के लिए आवश्यक है। और इसीलिए जीवन की निरंतरता में हमारे द्वारा व्यवहार में, वाणी में, समझने अथवा समझाने में, रिश्तों एवं सामाजिकता को निभाने में मेरे किसी भी कृत्य से किसी को दुख पहुंचा हो तो मैं सबसे क्षमा मांगता हूं। उत्तम क्षमा ये हम मेरे जीवन का हमेशा आत्मसात करना चाहिए। मैं देखता हूं कि विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत है और भारत का ये कार्यशील लोकतंत्र आज भी पूरे विश्व में मार्गदर्शन देने का काम करता है। और इसीलिए हमने हमारे संविधान को राष्ट्र ग्रंथ माना है और संविधान में सबको साथ लेकर सभी जाति, धर्म, विविधताओं में एकता हमारी संस्कृति रही है। मेरी भी कोशिश होगी कि क्षमा संसद का आभूषण बने, क्योंकि संसद के अंदर वाद विवाद होता है, तर्क वितर्क होता है, देश के में मुद्दे उठते हैं, लेकिन कोशिश हो कि हम सार्थक चर्चा करें, संवाद करें और सब मिलकर सामूहिक रूप से देश के हित में काम करने की हमारी संसद की परंपराएं रही है और आज भी ये परंपराएं जीवंत है। और इसीलिए जब सभी मान्य सांसदों के मन कर्म वचन में क्षमा आत्मसात होगी तो निश्चित रूप से उनके कर्म में, उनके विचारों में एक शुद्धता आएगी, उनकी आत्मा शुद्धि भी होगी। क्षमा करना सबसे बड़ी पूंजी है और क्षमावाणी अलौकिक रूप से हम सबको निर्मल करने का काम भी करती है। भगवान महावीर के विचारों और आदर्शों को हमें जीवन में आत्मसात करने की आज आवश्यकता है। मैं सभी संत यहाँ जिनके मार्गदर्शन हमें मिले, जिनके विचार हमें मिले, निश्चित रूप से हम कोशिश करेंगे कि समाज में क्षमावाणी पर्व और क्षमा आत्मशुद्धि के महान पर्व के रूप में हम सब अपने जीवन में आत्मसात करें। आप सभी को उत्तम क्षमा। जय जिनेंद्र।